तो किस तरीके से एस्टिमेट किया जाता है वो राउंड ओफ किया जाता है नंबर को तो किया जाता है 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 जाता ह तो जनरल रूल क्या होता है राउंडिंग का वो मैं आपको बताती हूं वें राउंडिंग, look at the digit to the right of the place to which you are rounding if the digit is 5 or greater, round up, if the digit is less than 5, round up तो सबसे पहले आपको round up करने के लिए देखना होता है digit तो अगर आपको बोला है round up to the nearest 10 तो आपको once digit देखना है For example, अगर number बोला है 26, अब इसका round up number बनाना है तो आपको once digit देखना है अगर once digit 5 और more than 5 है तो आपको क्या करना है, plus 1 करना है 10s digit में तो यहाँ 6 ते रखा है, more than 5 है It means आप pass वाले number में plus 1 कर देंगे तो 2 plus 1 होगा 3 और once digit के यहाँ पे लगा देंगे 0 तो यह number हो जाएगा 30 26 का round up हो जाएगा 30 ओके, तो plus 1 करना है आपको pass वाले number को बड अगर number यहाँ पे 3 होता less than 5 number होता है, यहाँ तो यहाँ पे nearest 10 आपको करने को बूला है तो यहाँ तो less than 5 है तब इसकी जगह क्या करेंगे, plus 1 नहीं करेंगे 10 में हम plus 1 नहीं करेंगे हम 2 को as it is लिखेंगे और 3 की जगह लगा देंगे 0 ठीके, तो nearest 10 जब को आप convert करेंगे तो last में 1 0 आएगा तो अगर once digit 5 से छोटा है तो वहाँ 10 में once digit के यहां पर आजाएगा 0 और 10 value as it is आजाएगी और अगर number more than 5 है या 5 है तो 10 में आपको plus 1 करना है और once digit के यहां लगा देना है 0 तो हम अभी इस से related question solve करते हैं ताकि आपका concept और भी clear हो जाएगा So question number 1 Question number 1 है Round off to the nearest 10 अब यहां first question में क्या दे रखा है 57 अब 57 क्या है यहां पर once digit 7 है 7 is more than 5 यानि आपको 10s digit 5 में क्या करना है plus 1 कर देना है It means जो number होगा nearest 10 क्या हो जाएगा 60 हो जाएगा Once digit के यहां पर हम 0 लगा देंगे और 10s digit जो 5 है उसमें plus 1 किया तो हो जाएगा 6 यानि number हो जाएगा 60 Next number is 84 84 में once digit के यह 4 है Less than 5 है 5 से छोटा है 4 तो हम 4 की जगर लिख देंगे 0 और 8 as it is लिखेंगे It means number हो जाएगा 80 Next number है 935 अब मैंने बापको बताया था कि once digit अगर 5 और more than 5 होगा तो 10s digit में हमें 1 add करना है और once digit के यह पे लगाना है 0 It means number क्या हो जाएगा 940 Next number is 869 Again 9 is more than 5 It means हम 10s digit 6 के अंदर 1 add करेंगे तो number हो जाएगा 7 और once digit में हम लगा देंगे 0 It means जो number होगा 869 का round of number 870 Next question number is 4539 9 again more than 5 है It means हम क्या करेंगे 10s digit के अंदर 1 प्लस कर देंगे तो 3 का हो जाएगा 4 तो number हो जाएगा 4540 वर्स digit के यहां पे हम लगा देंगे 0 ठीक है तो इस तरीके से हमने सीखा कि किस तरीके से round of किया जाता है nearest 10 के अंदर Now question number F, G, H, I and J for homework So आपको यह वाले सारी question homework copy में करने हो comment करके बताने है इसकी correct answer Now let's do question number 2 Round of to the nearest 100 अब nearest 100 के अंदर आपको rule याद रखना है कि जो 10s digit है nearest 10 के अंदर हम 1s digit देखते हैं बट nearest 10 के अंदर आपको क्या देखना है 10s, जो 100 की 10s digit होती है अगर वो 5 और more than 5 होती है तो आप क्या करते हैं 100 digit के अंदर plus 1 कर देते हैं For example, अगर number दे रखा है 614 तो आपको देखना है 10s digit less than 5 है तो हम 2 0 लगा देंगे 10s और 1s की जगह और जो 100 की value है वो as it is आ जाएगा यनि 6 हम as it is लिखेंगे और 10s और 1s की जगह हम लगाएगे 2 0 यनि 614 का जो round of number होगा वो 600 होगा बट अगर number होता है 667 यानि आपको round of 100 करने को बोला है ठीके तो आपको देखना है 10s digit अगर 10s digit का 5 और more than 5 होगा तो हम plus 1 करेंगे 100 में ठीके तो यहाँ यह more than 5 और 6 तो हम plus 1 करेंगे 100 की value में यनि 6 plus 1 क्या हो जाता है 7 और लगा देंगे 2 0 अगर nearest 100 में convert करने को बोला है तो last में 2 0 जरूर ही लगेंगे ठीके तो इस तरीके से हम question करते है question number 2 question number 2 का first है 624 अब 624 क्या है यहाँ पर 2 जो है less than 5 है it means 600 आएगा इसका answer क्यों क्योंकि 100 में 2 0 लगते हैं तो last में 2 0 जरूर आएगा 2 की जगा आजाएगा एक 0, once की में भी 0 आएगा और 6 as it is आएगा but next question में आपको देवागा 136 36 क्या है 3 क्या है less than 5 है तो उसकी जगा 2 0 आजाएगे और 1 as it is आजाएगा यहाँ 136 का क्या हो जाएगा round of number 100 होगा next question में 10s value more than 5 दे रखा है 9 दे रखा है यहाँ पर 95 में 9 दे रखा है it means आप क्या करेंगे 100 जो प्ले से वहाँ पर plus 1 कर देंगे यहाँ जीरो plus 1 क्या होता है 1 यहाँ 2100 उसका round of number होगा next 4053 तो 4053 में क्या है यहाँ आप देखे 4053 आप देखेंगे 10s value 10s value क्या है 5 है और 5 क्या है 5 और more than 5 होता है तो आप क्या करते है 100 में plus 1 कर देते है अब 100 में plus 1 करेंगे तो number क्या हो जाएगा 4100 और हमेशे आज़कना 10s value of 1 जीरो जीरो लगेगा ठीक है तो इसी तरह से question number E हुआ question number F G H I J आपको comment section में इसकी correct answer बताने है उसे homework copy में करना है Now let's do question number 3 Round of to the nearest thousand बचो अमेशे याद रखना 10s value में जब आपको nearest 10s find करते हैं round of nearest 10 तो उसमें once digit आद देखते थे और 100 जब find करते थे तो 10s digit देखते थे लेकिन 1000 जब find करना है it means आप 100 digit देखोगे यानि अगर number है 3725 तो आपको nearest thousand में convert करना है it means आप 100 value यानि last से third digit देखोगे अगर वो more than 5 है तो आपको plus 1 करना है 1000 value पर तो यहाँ पर क्या है 7 दे रखा है more than 5 दे रखा है यानि 3 में हम 1 add करेंगे तो number हो जाएगा 4 और nearest thousand में convert करने को बोला है it means 3 0 लग जाएगे ठीके 1000 में 3 0 होते है न it means 4 thousand हो जाएगा इसका nearest thousand ठीके next number 6498 तो देखो बच्चो 6498 के अंदर यहाँ third digit यानि 100 की value देखी तो यह तो 4 है less than 5 है तो आप क्या करेंगे 6 को as it is रहने देंगे और 3 0 लगा देंगे 100, 10s और 1s की जगा तो it means इसका round of number हो जाएगा 6,000 next number is 9,516 तो 9,516 में आपको 100 की value दे रखी 5 तो it means आपको plus 1 करना है 1000 की value में तो 9 plus 1 होता है 10 और 1s 10s और 100 की जगा आप लगाएगे 3 0 it means round of number हो जाएगा 10,000 next number है 5,946 तो यहाँ पे 100 की value क्या दे रखी है 9 more than 5 है it means 1000 में आपको plus 1 करना है तो 5 plus 1 होता है 6 और 1s 10s और 100 की जगा लग जाएगा 3 0 यानि नमबर हो जाएगा 6,000 ठीके next number है 21,500 21,586 आप यहाँ पे देखें बचो 100 की value क्या है 5 है it means 1000 की place पर plus 1 करना है यानि हो जाएगा 22,000 ठीके तो इस तरीके से round off किया हमने question number F, G, H, I, J आपके लिए homework है practice ज़रूर कीजिए maths के अंदर और इन सब के जो भी मैंने homework दिया है उसका answer साब comment करके बताएगे क्या है इसके correct answer now you can take a screenshot of this exercise and do this work in the CW copy I hope you understood whatever I taught in this video if you like my teaching style please do like, comment and share this video with your friends and don't forget to subscribe to my channel thank you so much